हेलो फ्रेंड्स, आज मैंने बनाई है फ्रेश अरहर या तुअर दाने और चावल की Khichdi और इसी का भी मैंने बना दिया है बढ़िया सा nimona. तो इसको बनाने के लिए ये मैंने एक बाउल भर के फ्रेश अरहर के दाने लिए थे और इसको मैंने फ्रीजर में रखा था, अभी तो सीज़न नहीं है। तो इसको मैंने सेमी क्रश कर लिया है और इसी के साथ इसके अंदर मैंने अदरक, मिर्ची, लहसुन की क्रश की हुई पेस्ट भी मिक्स कर दी है और ये दो तीन टमाटर बड़े टुकड़ों में काट के ले लिया है। तो इसको बहुत फाइन ना पीसे, सेमी क्रश ही करना है। तो इस तरह से मैं फ्रेश अरहर के दाने को क्रश कर लिया है मैंने। और ये मैंने एक बाउल अपने बासमती चावल भिगोए हैं, आप कोई भी चावल ले सकते हैं। तो इसको मैंने धो के एक घंटे पहले भिगो दिया था। तो और इसी के साथ साथ ये एक आलू को मैंने काट के ले लिया है और कुछ करी पत्ते हैं, खड़े मसाले में जाएगा दालचीनी, तेज़ पत्ता, सूखी लाल मिर्च, छोटी इलायची, बड़ी इलायची और तड़के में जाएगा राई, मेथी, जीरा, सब मिला के डेढ़ टीस्पून। और ये है एक टीस्पून धनिया जीरा पाउडर, हाफ टीस्पून लौंग काली मिर्च पाउडर, एक टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून मिर्ची पाउडर और ये दूसरा मैंने लिया है एक टीस्पून गरम मसाला और ये हाफ टी स्पून लौंग और काली मिर्च का पाउडर लिया है। ये मैंने लाल मिर्च पाउडर कम ही डाला है क्योंकि मैंने हरी मिर्च ज़्यादा अपने क्रश किया हुआ था। नमक जाएगा स्वादानुसार। इसको बनाएंगे कुकर में और इसके अंदर तेल और घी दोनों का तड़का डालेंगे। तो देखिए कुकर में मैंने पहले तेल तो ले लिया है और इसी के साथ साथ इसके अंदर मैं डाल दूँगी दो टेबल स्पून ये देसी घी, इससे बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। और ये देखिए तेल और घी अपना गर्म हो गया है। इसके अंदर सबसे पहले डाल देंगे राई, मेथी, जीरा, उसी के साथ साथ डाल देंगे सारे खड़े मसाले और ये तड़के को क्रैकल होने देते हैं। जैसे ही तड़का क्रैकल हो जाता है इसके अंदर डाल देंगे अपने बारीक कटे आलू और करी पत्ता और इसको अपने अच्छे से एक दो मिनट सेलो फ्राई करेंगे। और इसके बाद इसके अंदर अपना क्रश किया हुआ ये फ्रेश अरहर का दाना, अदरक, मिर्ची, लहसुन की क्रश की हुई पेस्ट और टमाटर, ये सब साथ में ही डाल देंगे क्योंकि इसको भी अभी भूनना है। और इसी के साथ साथ मिर्ची, हल्दी, धनिया जीरा पाउडर, हींग वो सब भी डाल देंगे और ये गरम मसाला और लौंग काली मिर्च का पाउडर भी डाल देंगे। और ये अपने आंच को मीडियम करके ये सारे मसाले और अपनी ये अरहर की क्रश की हुई पेस्ट भूनेंगे। तो ये देखिए, और ये इसके अंदर जाएगा स्वादानुसार नमक। तो ये डाल दिया है नमक और इसको अपने लगभग दो तीन मिनट अच्छे से मीडियम आंच पे भूनेंगे। तो ये देखिए मैंने अच्छे से भून लिया और ये नीचे से थोड़ा चिपकता है तो थोड़े थोड़े बीच में पानी के छींटे मार दें ताकि चिपके नहीं। तो ये अच्छे से भून के रेडी हो गए हैं और मैं ये एक ही चीज़ से दो चीज़ बनाऊंगी। तो इससे मैं आपको nimona बनाना है सारा ही का, तो इसी के अंदर आप अपने पानी डाल लें तो ये बन जाएगा nimona. और इसके अंदर चावल डाल के पानी डालेंगे तो बन जाएगी तहरी, पर मैं दोनों ही बना रही हूँ। तो ये देखिए मैं जो तहरी या Khichdi के लिए इसमें से आधा अपने ये अपना भुना हुआ मसाला और ये अरहर के दाने, टमाटर, आलू सब ये बाउल में निकाल लूँगी। और ये अपने बाकी आधे का मैं nimona बनाऊँगी। तो ये देखिए इसके अंदर मैंने डाल दिया है एक गिलास पानी और अब अपने इसको अच्छे से चला लेंगे। नीचे थोड़ा चिपका हुआ होता है तो उसको पहले तो अच्छे से चला लें। और ये दो सीटी मीडियम आंच पे प्रेशर कुक होने देंगे। तो ये देखिए मैंने प्रेशर कुक होने के लिए रख दिया है। अब अपना कुकर ठंडा हो गया है और ये देखिए दो सीटी के अंदर ही कितना बढ़िया कुक हो गया है। वापस मैंने गैस को चालू कर दिया है। दो तीन मिनट इसको वापस अपने आ, कुक करेंगे। और ये देखिए अपना बढ़िया सा nimona बन के हो गया है रेडी। इसको आप रोटी, पूरी, चावल किसी के भी साथ एंजॉय करें, बहुत बढ़िया लगता है। तो ये फ्रेश मटर का nimona बनता है और ये अरहर के फ्रेश दाने का भी बहुत बढ़िया nimona बनता है। तो ये देखिए मैंने एक ही चीज़ से दो चीज़ बनाई है और ये गया बढ़िया सा फ्रेश धनिया। और ये देखिए मेरा बढ़िया सा nimona बन के हो गया है रेडी। इसके ऊपर फ्रेश धनिया ये मैंने बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है और ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी। और अब देखिए सेम कुकर के अंदर वापस अपने जो ये आधा अपने ये मसाला और अरहर निकाला था जो भुना हुआ वो और ये अपना चावल दोनों ही डाल देंगे। और ये अब अपने इसके अंदर चावल के हिस्से का नमक और थोड़ा सा मसाला और कर देंगे। तो ये थोड़ा सा मिर्ची, हल्दी, धनिया जीरा पाउडर, हींग और नमक फिर से डाला है ताकि जो चावल के अंदर अपने जो डाला है उसके साथ थोड़ा बैलेंस हो जाए। और इसको वापस इसको भी दो मिनट भूनेंगे और इसको भूनने के बाद हमेशा बनती हुई चीज़ में डालें गर्म पानी। तो ये देखिए जिसमें अरहर का दाना मैंने पीसा था वही पानी ले लिया है। और ये अपने अच्छे से अगर आपको खिली खिली Khichdi चाहिए तो एक बाउल चावल के सामने दो बाउल पानी डालें और अगर मैसी Khichdi चाहिए तो ढाई बाउल पा, पानी डालें। तो मैंने इसके अंदर ढाई बाउल पानी डाला है। और ये देखिए अपने मीडियम आंच पे इसको दो सीटी बजाएंगे। अपना कुकर प्रेशर कुक होके ठंडा हो गया था। और ये देखिए बढ़िया सा अपना खिला खिला Khichdi या तहरी या पुलाव भी बोल सकते हैं तो बन के हो गया है रेडी। और ये गया बढ़िया सा फ्रेश धनिया। तो देखिए एक ही चीज़ से मैंने बनाया बढ़िया सा nimona और उसी के साथ साथ ये अपनी बनी है बढ़िया सी तहरी या Khichdi। और ये देखिए एकदम से बढ़िया सी खिली खिली बनी है और जिसको मैं सर्व करूँगी दही बेसन की खट्टी मीठी कढ़ी के साथ। और ये अपने मैंने पराठे बनाए हैं ये nimona के साथ खाने के लिए और इसी के साथ ये मोहनथाल बनाया है जो स्वीट है। तो बस इस तरह से मेरा बढ़िया सा लंच बन के हो गया है रेडी। तो एक ही पॉट में दो चीज़। मेरे वीडियो को इसी तरह से देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में आने वाले बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल समय से मिल जाए। Please like share and follow my Facebook page. Thank you.